नमस्ते सुप्तुगु निकला इस यूटुब चानल पर आपका सागत है अभी ठंडी का मौसम शुरू है और ठंडी के मौसम में मेथी के सबजी का जितना ही सेवन करेगा उतना ही सेथ के लिए अच्छा रहता है तो अभी इस मेथी से सूप कैसे बनाना है यह देखेंगे यहाँ पर मैंने एक हरी मेथी की चुड़ी ली है अभी इसको अच्छे से तोड़ के धो लेंगे यहाँ पर देखें मेथी मैंने इस तरह से कट किर ली है और सूप बनाने के लिए यहाँ पर दो हरी मिर्ष ली है और तीन चार लसुन की कलिया ली है सुब बनाने के लिए यहाँ पर कड़ाई रख दिये है ग्यास पर अभी एक चमच हाइल डालेंगे तेल गरम हो चुका है अभी इसमें सरसो की दाने डालेंगे और यह लसुन और हरी मिल्च इस तरह से बारी कट कर लिए मैंने और मिल्ची थोड़ी सी मोटी रखिए कट करके जो हमें अगर पिखा लगे तो निकालने में आसानी होंगी अभी इसमें तुरंद जीरा यह डाल देंगे और अच्छे से होने रिए जीरा की जगा जीरा पाडर भी उट कर सकते हैं देखिए यह अच्छे से हो गया है अभी इसमें हल्दे आड करेंगे और जो मेथी हमने कट करके लिथी वो डाल देंगे यहाँ पर मैंने मेथी थोड़ी तर पपने के लिए रख दी है और जो नमक है यह हम बाद में डालेंगे और जो मेथी है यह सेट के लिए भी बहुत अच्छी रहती है और जो मेथी का सूप है यह बनाने में भी बहुत इजी है और ठाने के लिए और सेट के लिए बहुत ही कोस्तिक रहता है यह हम खिटड़ी के साथ भी खा सकते हैं इस तरह से मेश्या पख गई है अब इसमें पानी आड़ करेंगे तो यहाँ पर मैंने और पानी लिया कि एग पाने को âmoo युझा ज्माड कीयुक आधा पकते नमक दिदेगा है और जो आधा go di.안 खाला हो 儉टत हैं तो पतला रहता है इसलिए तने मेश्ट आपwasiz में नमक डालेंगे टेस्ट के अकर्डिंग अभी शूप को उबाल आने तक पकाएंगे लेकिन शूप के उपर हमें डफकन नहीं रखना है क्योंकि इसका कलर चेंज हो जाता है और अगर डफकन नहीं रखेंगे तो इसका कलर आप देखे सकते अभी कैसा आएगा तो यह देखिए अभी उबाल आ गया है और हमारा जो सूप है मेथिका यह बन के प्यार हो गया है अभी ग्यास हम बन कर देंगे इसको हमने डपकर नहीं रखाता है आप देखी सकते हैं इसका कलर कैसा आ गया है तो अगर आपको रेसीप अच्छे लगे तो लाइक सस्क्रेब शेयर जरूर किजएगा और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद